Welcome to Avyan IAS academy. मेरा नाम VEDVIR है और मैं आपको तैयारी करा रहा हूँ UGC-NET commerce, management and PGT commerce की, राइट। तो इससे पहले हम लोगों ने एक यूनिट स्टार्ट करी थी, that is your business finance. उसमें हम लोग काफ़ी सारे टॉपिक अपलोड कर चुके हैं। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल के ऊपर है। This is the very most important topic for examination point of view. तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक, ताकि इससे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट है वो आपका क्लियर हो जाए और इसमें से आपके दो से तीन क्वेश्चन आपको डेफिनेटली एग्जाम में मिलेंगे ही मिलेंगे। तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जितने भी फ्रेंड सर्कल में आपके लोग हैं उन सबके साथ में इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में, ताकि उन लोगों तक भी हमारा जो कंटेंट है वो पहुंच सके और लोगों की हेल्प हो सके। तो जिन लोगों ने हमारे प्रीवियस वीडियो नहीं देखी हैं वो हमारे प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें, ताकि इससे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट हैं, जो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुए हैं, वो कॉन्सेप्ट आपकी वीडियोस में क्लियर हो जाएंगे। और आपका क्या ओपिनियन है वीडियोस के बारे में उसको ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको वीडियोस कैसी लगी। तो चलिए आज की जो वीडियो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, तो जैसा कि आप सब जानते ही हैं, यूनिट हमारी कौन सी है, बिजनेस फाइनेंस। किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, UGC-NET commerce, मैनेजमेंट और पीजीटी कॉमर्स। सो ये हमारी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और वेटेज वाली यूनिट है, तो आप इस यूनिट को स्किप नहीं कर सकते हैं। इस यूनिट में से आपको कम से कम एट टू टेन क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं एग्जाम में। उसमें से प्रैक्टिकल थ्योरी दोनों पोर्शन आपके मिलेंगे। This is the your unit. तो आज का जो टॉपिक है हमारा क्या है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। कैपिटल का मतलब क्या होता है, फाइनेंस, राइट। फाइनेंस या मनी जो कि आप बिजनेस में यूज करने वाले हो। कॉस्ट का मतलब expenses that you need to bear. तो अब आप ये बोलोगे कि भाई कैपिटल को, कैपिटल का क्या खर्चा होता है, कैपिटल का क्या खर्चा होगा। कैपिटल के मतलब कॉस्ट ऑफ कैपिटल का मतलब ये होता है कि कैपिटल को अरेंज करने का जो खर्चा होता है उसको हम बोलेंगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल। देखो बिजनेस में जो भी हम पैसा कमा रहे हैं या जो भी पैसा लगा रहे हैं उसका कुछ ना कुछ तो हमें एक्सपेंसेस बियर करने पड़ेंगे। अगर आप मेरी कंपनी में पैसा लगा रहे हो तो फ्री में पैसा थोड़ी लगाओगे, राइट। तो आपको भी क्या चाहिए, कुछ ना कुछ तो रिटर्न में चाहिए, राइट। अगर मैं बैंक से लोन ले रहा हूं, मैंने अपने बैंक, मैंने एक काम करा, अपने बैंक से लोन लिया, ठीक है, और बैंक से लोन लेके मैंने बिजनेस में लगा दिया। अब बैंक वाला मुझे फ्री में लोन देगा नहीं, उसके बदले में क्या चाहिए उसको? इंटरेस्ट चाहिए। ऐसे ही मतलब आप जिस भी रिसोर्सेज से पैसा लोगे, चाहे आप इक्विटी से पैसा लो, चाहे आप प्रेफरेंस शेयर से पैसा लो, चाहे आप रिटेन अर्निंग से पैसा लो, चाहे आप राइट शेयर से पैसा लो, any of the resources that you are using as the capital और financial resources in the company that bear something a particular cost. वही कॉस्ट हम लोग यहाँ पर जानना चाहते हैं कि हमारे कैपिटल को अरेंज करने का जो खर्चा होता है वो क्या होता है। देखो इससे पहले जो हमने टॉपिक पढ़े हैं उसमें कई बार हमने पढ़ा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल का वैल्यू ऑफ फर्म पे फर्क पड़ता है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का कैपिटल स्ट्रक्चर पे फर्क पड़ता है, इसकी कॉस्ट इतनी आती है, उसकी कॉस्ट इतनी आती है। तो वही जो कॉस्ट है वो हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, उसके बारे में वही चीज़ जो वो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो देखो क्या होता है कि बिजनेस में जब मैं कोई पैसा लगाऊंगा तो पैसा लगाने के पीछे मुझे क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो मुझे कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी। वो जो कॉस्ट मुझे बियर करनी पड़ेगी उस चीज़ को मैं क्या बोलूँगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। मतलब कैपिटल को अरेंज करने का जो खर्चा या कैपिटल को लगाने का जो खर्चा है उसको मैं क्या बोलूँगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल, राइट। तो वही चीज़ें आज के क्लास में हम लोग जो वो डिस्कस करने वाले हैं कि बिजनेस में हम जितना पैसा लगाते हैं उसकी क्या-क्या कॉस्ट आती है और उसका यूज़ क्या-क्या होता है। ठीक है, तो वो चीज़ हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो ठीक है, देखिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल का मतलब क्या होता है कि देखो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल जो मैंने बिजनेस से पैसा अरेंज किया, मान लो मैंने दस लाख रुपए अरेंज किया, अब उस दस लाख रुपए को मैं अपने पास थोड़ी रखूंगा, मैं क्या करूंगा, किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर दूंगा। ठीक है, अब आपको मैं कितनी कॉस्ट दे रहा हूं वो मेरी कॉस्ट ऑफ कैपिटल है। अब मुझे कितनी वहां से इनकम मिलेगी वो मेरी रिटर्न है। तो यहां पर क्या होगा कि मेरी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है it is the minimum required rate of return that a firm must earn through its various alternatives available. मतलब जो मैंने कैपिटल से पैसा अरेंज किया है या कैपिटल की फॉर्म में जो मैंने पैसा अरेंज किया है उसके बदले में इतना परसेंट तो मुझे मिनिमम देना ही देना है। तो ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या हो गया, बेसिकली एक minimum required rate of return हो गया जो कि कंपनी को चाहिए ही चाहिए। अब मान लो फॉर एग्जांपल आपकी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल आ रही है वो टेन परसेंट आ रही है, इसका मतलब क्या है, आप चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में पैसा इन्वेस्ट करो वो टेन परसेंट से ऊपर होना चाहिए। देखो जब मैंने आपको कैपिटल बजटिंग बताया था वहां पे भी बताया था एक minimum required rate of return इतना होता है, इससे ऊपर अगर आपकी रिटर्न आ रही है तो it will be beneficial for you और you will accept that particular project, और अगर आपकी रिटर्न इससे कम आ रही है तो वहां पर आप उसको रिजेक्ट कर दोगे। बताया था मैंने आपको, ठीक है। तो ऐसे ही मैंने एआरआर में भी बताया था कि एक मिनिमम जो है वो कट ऑफ रेट तय करेगी आपकी मैनेजमेंट, जिसमें अगर इससे ऊपर अगर आपका एआरआर आता है तो आप उसको एक्सेप्ट कर लोगे, इससे नीचे आता है तो आप उसको रिजेक्ट कर दोगे। वो जो आप डिसाइड करते हो, वो जो मिनिमम कट ऑफ रेट आप डिसाइड करते हो वो क्या होता है, वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल ही होती है। वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल इसलिए होती है ताकि इतना परसेंट मुझे बाहर वालों का पैसा देना, तब कम से कम मैंने अगर आपसे दस लाख रुपए लिए हैं तो दस लाख का आपका जो भी खर्चा आ रहा है मेरा, मान लो फॉर एग्जाम्पल टेन परसेंट खर्चा आ रहा है या फाइव परसेंट खर्चा आ रहा है या ट्वेल्व परसेंट आ रहा है, तो कम से कम मैं किसी ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगाऊं कम से कम आपका पैसा तो मेरा निकल जाए।
अगर उससे कम रिटर्न मिल रही है तो आप, आप आपको मुझे अपनी पॉकेट से देना पड़ेगा, तो मेरा क्या फायदा हुआ आपसे पैसा लेने का? भाई आपसे मुझे दस परसेंट, मतलब आपको मैं दस परसेंट पे कर रहा हूँ और मुझे खुद को मिल रहा है आठ परसेंट, तो मेरा क्या फ़ायदा वो उस प्रोजेक्ट में पैसा लगाने का? मेरा कोई प्रॉफिटेबल डिसीजन नहीं है। अगर मैं आपसे टेन परसेंट मतलब आपको पे कर रहा हूँ और मुझे फिफ्टीन परसेंट मिलेगा, then only I can give you ten percent, five percent मेरी जेब में जाएगा। मैं वो पैसा भी आपको दे दिया मैंने और अपनी जेब से भी आपको दे रहा हूँ, तो मेरा क्या फ़ायदा उस प्रोजेक्ट में पैसा लगाने का? तो कहने का मतलब क्या है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या हो गया, एक minimum required rate of return हो गया जो कंपनी को अर्न करनी ही करनी है हर किसी हालत में, अगर उसको बिजनेस आगे सर्वाइव करना है तो, ठीक है। अदरवाइज देखो कंपनी ने डेट से पैसा ले रखा है तो उनको पैसा देना है कंपनी को, इक्विटी से पैसा ले रखा है उनको पैसा देना है, प्रेफरेंस शेयर से पैसा ले रखा है उनको पैसा देना है, तो इन सबको जो कंपनी कहाँ से पे करेगी? कंपनी की खुद की अर्निंग नहीं होगी तो कंपनी कहाँ से पे करेगी? कंपनी पे कर ही नहीं पाएगी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एक मिनिमम रेट ऑफ रिटर्न हो गया that is required from investment project to keep the market value per share unchange. मतलब अगर आप चाहते हो कि आपका मार्केट पर शेयर चेंज ना हो तो कम से कम आप इतना पैसा प्रोजेक्ट से कमा लो, minimum required rate of return, कि भाई इतना पैसा आप टाइम टू टाइम आप अपना देते रहो। अदरवाइज अगर आप टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करोगे तो आप जो है वो क्या हो जाएगा, आपके ऊपर डेट बढ़ते चले जाएंगे। भाई एक महीने आप पेमेंट मत करो, अगले महीने आपको दो महीने की पेमेंट करनी है, उसके बाद तीन महीने की पेमेंट करनी है, तो आप पैसा कैसे पे करोगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हमारी इसमें आ जाती है। तो हमें क्या करना था कि जैसे जो आपके जो शेयर होल्डर होते हैं, अब शेयर होल्डर भी क्या चाहते हैं, उनको टाइम पे रिटर्न मिलती रहे। भाई अगर कंपनी को रिटर्न नहीं हो रही है, कंपनी को खुद को अर्निंग नहीं हो रही, तो कंपनी आपको पैसा कहाँ से देगी? कंपनी की खुद की अर्निंग होगी तभी कंपनी आपको पे कर पाएगी। तो शेयर होल्डर भी ये चाहते हैं कि भाई अगर मैंने किसी कंपनी में पैसा लगाया, आप खुद भी ये सोचो कि बीइंग अ इन्वेस्टर आप क्या चाहते हो, आप ये चाहते हो कि भाई एक तो मेरा डिविडेंड मुझे टाइम पे मिलता रहे और डिविडेंड मेरा ग्रोथ करके मिलता रहे, बस दो ही चीज़ें मैं चाहता हूँ। और टाइम पे जब कंपनी मेरा, कंपनी मेरी वाइंड अप हो या जब भी मेरा रिडीम करने का नंबर आए तो कंपनी मेरा जो पैसा है मुझे टाइम पे वापस कर दे, बस इससे ज़्यादा मेरी कोई उम्मीद नहीं है कंपनी से। लेकिन ये उम्मीदें बहुत बड़ी उम्मीदें हैं कि भाई कंपनी को अर्निंग होगी, कंपनी को प्रॉफिट होगा, then only company can pay you, ठीक है। तो कंपनी इन सब चीज़ों पे फोकस कर सकती है। तो इसलिए कंपनी को क्या करना पड़ेगा, कम से कम इतना तो पैसा कंपनी को कमाना पड़ेगा कि भाई कंपनी टाइम टू टाइम अपनी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है उसको टाइमली पे कर सके। अगर मान लो कंपनी, अगर ये भी देखो कि अगर मान लो आज आप टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं कर पा रहे हो, कल को मान लो जब आप पैसा अरेंज करोगे तो कॉस्ट बढ़ जाएगी आपकी। भाई जो लोग आपको इजीली पेमेंट कर रहे थे वो बोलेंगे भैया हम नहीं देंगे आपको पैसा, आपने पहले वाले पैसे नहीं दिए मेरे, समझ रहे हो मेरी बात को? तो यहाँ पर लोग जो है वो क्या करते हैं कि आपको जो है इन्वेस्टर जो है वो क्या सोचते हैं, इन्वेस्टर हमारे ये चाहते हैं कि कंपनी हमें ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न दे और कंपनी चाहती है मुझे कम से कम पैसा देना पड़े।
तो इन्हीं चीज़ों के बीच में हमारा जो है वो आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपको कैलकुलेट करनी पड़ती है, ताकि कंपनी को ये माइंड मेकअप कंपनी कर सके कि भैया मुझे इतनी रिटर्न तो देनी ही देनी है। अगर मुझे किसी प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट या रिजेक्ट करना पड़े तो मैं इसके हिसाब से मैं देख सकूँ कि भैया मुझे पंद्रह परसेंट तो मुझे रिटर्न देनी है इनको, या टेन परसेंट मुझे रिटर्न पे करनी है। अगर कोई प्रोजेक्ट मुझे इससे ज़्यादा रिटर्न दे रहा है then only I can accept that particular project, else I will reject all of them, right. तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो शेयर होल्डर की वेल्थ को मैक्सिमाइज करने के लिए कंपनी को क्या करना पड़ेगा, अपना जो प्राइस है वो इंक्रीज करना पड़ेगा, अपनी मार्केट शेयर, मार्केट शेयर और अपनी जो वैल्यू है, अपनी जो गुडविल है वो इंक्रीज करनी पड़ेगी। और वो कब इंक्रीज होगी, जब कंपनी इनको टाइम पे पेमेंट करेगी, ठीक है। और कंपनी टाइम पे कब पेमेंट करेगी, जब कंपनी को प्रॉफिट होगा। तो इसलिए ये सब जो बातें हैं, ये जो सब चीजें हैं एक दूसरे से इंटरलिंक हैं, ठीक है। प्रॉफिट होगा तो कंपनी बाहर वालों को पैसा दे पाएगी, और ये भी पता है बाहर वालों को कंपनी टाइम पे पेमेंट कर पाएगी तब कंपनी को जो है वो बाहर वाले लोग फाइनेंस प्रोवाइड कराएंगे। अब कंपनी मुझे पैसा ही नहीं देगी तो मेरा क्या फ़ायदा भाई कंपनी में पैसा देने का। भाई मैं भी तो एक इन्वेस्टर हूँ, तो मैंने अगर आपकी कंपनी में पैसा लगाया है तो क्यों लगाया है भाई, फ्री में पैसा थोड़ी दिया है भाई, कुछ ना कुछ तो मुझे रिटर्न चाहिए बदले में। अब जो मुझे रिटर्न चाहिए वही चीज़ जो मेरी यहाँ पर आएगी, तो उसके हिसाब से मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या है, कंपनी एक रिसोर्सेज से पैसा नहीं लेती, कंपनी डिफरेंट डिफरेंट रिसोर्सेज से पैसा लेती है। सबकी कॉस्ट आप इकट्ठे करो और इकट्ठे करने के बाद जरा मुझे ये बता दो कि मेरा कितना जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो आपकी आ रही है, ठीक है। अब जैसे मान लो मैं आपसे बोलूँ कि भाई आपका एक दिन का कितना खर्चा होता है, तो आप बताओगे सर मेरा इतना खर्चा खाने में इतना, इस चीज़ में इतना, इस चीज़ में इतना, इस चीज़ में। मैं बोलूँ कि भाई आप एक काम करो, मुझे ऑन एन एवरेज बता दो। आपने बताया कि सर मेरा थ्री हंड्रेड का पर डे का खर्चा है, ठीक है। तो थ्री हंड्रेड क्या है मेरी कॉस्ट ऑफ कैपिटल, मतलब पर डे का जो मेरा खर्चा आ रहा है या उसमें मुझे जो कंपनी को सर्वाइव करने में जो मेरा खर्चा आ रहा है, कैपिटल का जो खर्चा आ रहा है, उसको मैं क्या बोलूँगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, the rate of which the organisation must pay to supplier of the capital for the use of their fund. Obviously बात है कि अगर मैं आपका फंड यूज कर रहा हूं तो मुझे कुछ ना कुछ क्या करना पड़ेगा, आपको पे करना पड़ेगा। जो मुझे पे करना पड़ रहा है वो क्या है, मेरी कॉस्ट ऑफ कैपिटल। क्यों पे कर रहा हूं मैं, क्योंकि मैं आपका फंड यूज कर रहा हूं। और आप मुझे फंड क्यों दे रहे हो, क्योंकि मैं आपको रिटर्न दे रहा हूं। मुझे कैपिटल चाहिए, आपको रिटर्न चाहिए, मैं आपको रिटर्न पे करूंगा, आप मुझे कैपिटल पे करोगे। तो it is a two way process, ठीक है। तो वो minimum required rate of return जो मुझे आपको देना ही देना है, ठीक है। तो in another word, cost of capital means the rate to which the paid for the use of the capital. मतलब हर रिसोर्सेज के बदले में कुछ ना कुछ कंपनी को पे करना पड़ेगा। अगर कंपनी रिटेन अर्निंग भी अपने पास रखती है तो उसके बदले में भी कंपनी को कुछ ना कुछ आपको पे करना पड़ता है। तो उसके हिसाब से कंपनी जो वो ये चीज़ें देखती है कि भाई आपकी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, या जो इक्विटी से मैं पैसा ले रहा हूँ, या जो मैं डिबेंचर से पैसा ले रहा हूँ, या जो मैं प्रेफरेंस शेयर से पैसा ले रहा हूँ, या मैं आपका रिटेन अर्निंग से पैसा ले रहा हूँ, उन सबकी आप कॉस्ट कैलकुलेट करो, उसके बाद आप सबको समअप कर दो, उसके बाद आप बता दो कि भाई कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या है।
यहाँ पर कैपिटल जो वर्ड है वो सबका कॉम्बिनेशन है। कैपिटल कभी भी कंपनी एक सोर्स से पैसा नहीं लेती है। कंपनी उसमें कैपिटल में आपका जो डिबेंचर है, जितने भी सोर्सेज से कंपनी पैसा ले रही है वो सब आपके यहाँ पर सम अप हो रखे हैं। तो सबका जो टोटल ओवरऑल बता रहा हूं मैं, उसको मैं क्या बोलूंगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोलूंगा। यहां पर मैं इंडिविजुअल की बात नहीं कर रहा हूं, इंडिविजुअल भी हम निकालेंगे, लेकिन यहां पर अभी जो मैं बात कर रहा हूं पूरी ओवरऑल कैपिटल की बात कर रहा हूं। कंपनी में जितना भी पैसा लगा, अब मान लो भाई आपने दस लाख रुपए लगाए, अब दस लाख रुपए हो सकता है इसमें से तीन लाख रुपए आपने बैंक से लिए, पांच लाख रुपए आपने अपने रिलेटिव से लिए, और बाकी जो थे वो आपने एफडी तोड़वा ली। तो जहां जहां से आपने पैसा लिया तो वो सारा आपका जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल में आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाती है। तो यहाँ पर एक डेफिनेशन है आपकी, ठीक है, जैसे ये डेफिनेशन है आपकी, ठीक है। इसने क्या बताया, cost of capital is the minimum required rate of return earning cut off rate of the capital expenditure. मतलब कैपिटल एक्सपेंडिचर का जो भी आपका एक minimum required rate of return है जो आपको पे करना है, उसको हम क्या बोलेंगे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोलेंगे। इन्होंने क्या बताया, cost of capital is the minimum rate of return which a company is expected to earn from a propose project. मतलब कंपनी का जो भी प्रोजेक्ट है, जिस प्रोजेक्ट से कंपनी को उतना पैसा तो कमाना ही कमाना है, ठीक है, कम से कम वो मिनिमम कट ऑफ आपको तैयार हो गया, मतलब आपको पता चल गया कि भाई कितना पैसा आपको कमाना ही कमाना है। जितनी आपकी कॉस्ट आ रही है कम से कम उतना पैसा तो आपको कमाना ही है, अगर उससे कम मिल रहा है तो आप उस प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर दोगे, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर ये बताया ताकि मतलब आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो शेयर होल्डर हैं उनको आप पे कर सको और आप उनके लिए एक बेटर रिटर्न आप उनको प्रोवाइड कर सको, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इन्होंने क्या बताया कि मतलब सबने ऑलमोस्ट यही चीज़ बताई है कि भाई आपको एक प्रोजेक्ट से कितना पैसा आना चाहिए, वो मिनिमम कट ऑफ जो है वो आपकी क्या है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है। देखो कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो आपकी किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है आपके डिमांड एंड सप्लाई पे। अगर आपकी डिमांड है बट सप्लाई नहीं है, मान लो मुझे पैसा चाहिए बट सप्लाई नहीं है, तो उसके ऊपर भी मेरा डिपेंड करेगा। तो मुझे ऑब्वियसली बात है कि जब मेरी डिमांड ज़्यादा है तो जिन लोगों के पास पैसा है, पैसा कम है लोगों के पास और मेरी डिमांड ज़्यादा है, तो उनकी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो बढ़ जाएगी। डिमांड और सप्लाई के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे हमारा प्राइस और डिमांड है वो एक दूसरे से रिलेटेड है, ऐसे ही हमारी डिमांड और सप्लाई पे डिपेंड है। अगर आपकी डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है तो ऑब्वियसली बात है कॉस्ट आपकी ज़्यादा आएगी। उल्टा है, सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है तो ऑब्वियसली बात है सस्ती हो जाएगी, लोगों के पास पैसा बहुत है बट लेने वाला कोई नहीं है, ठीक है। तो वहाँ पे जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो उसके ऊपर डिपेंड करेगी, राइट। अब जैसे कई बार क्या होता है कि टमाटर महंगे हो गए, टमाटर महंगे हो, लोगों की डिमांड है बट सप्लाई कम है मार्केट में, सप्लाई कम है, जिनके पास है वो क्या करेंगे, महंगे बेचेंगे उसको, क्योंकि उनको पता हमारे अलावा कोई सप्लाई नहीं है मार्केट में। अब हर तीसरा बंदा टमाटर बेच रहा है तो इसका मतलब क्या है, टमाटर की सप्लाई ज़्यादा है, खरीदने वाले तो वही हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका जो प्राइस है वो डाउन हो जाएगा। तो यहाँ पर डिमांड और सप्लाई का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पर चलता है। Expect expected rate of inflation, market में इन्फ्लेशन रेट क्या चल रहा है, इन्फ्लेशन क्या चल रहा है मार्केट में, इसके ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर महंगाई है तो सबके लिए, तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी महंगी हो जाएगी। अगर मार्केट में डाउनफॉल चल रहा है तो वो ऑब्वियसली बात है कि जब सब चीज़ मंदी है तो सभी चीज़ मंदी होगी, उसमें कैपिटल कहाँ रह जाएगी फिर आपकी। जब आपको भी पता है कि भाई मार्केट में काम ही नहीं है लोगों के पास, तो ऑब्वियसली बात है कि जब लोगों के पास काम नहीं है तो लोग पैसा कहाँ से देंगे आपको, तो आपको भी पता है कि भाई आपका जो रिटर्न है वो कम हो जाएगी। लोग बैंकों से लोन नहीं ले रहे क्योंकि लोगों का काम धंधा नहीं चल रहा, तो इसलिए बैंकों से लोन लेके क्या करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हमारी इसमें आ जाती है। Various risk involve in it, मतलब आपके जो रिस्क हैं वो कौन-कौन से इन्वॉल्व हैं। हमारे कई सारी तरीके के रिस्क होते हैं। जब आपको पता है कि भाई रिस्क ज़्यादा है तो ज़्यादा कैपिटल आप अरेंज करके रखोगे। जब आपको पता है कि भाई रिस्क तो है ही नहीं, पैसा आएगा हम पैसा दे देंगे, हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, तो रिस्क भी डिपेंड करता है। अगर रिस्की प्रोजेक्ट है तो वहाँ पे कैपिटल की अरेंजमेंट आप पहले से ही करके चलोगे, ठीक है। Debt equity ratio of the firm, company की जो डेट इक्विटी रेशो है वो क्या है, मतलब डेट और इक्विटी कंपनी की कितने डेट को पे करने के लिए कितनी इक्विटी कंपनी ने रखी है, तो ये कंपनी को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि कंपनी डेट की जो पेमेंट है वो कहाँ से करेगी, इक्विटी से करेगी। अब कितने डेट को पेमेंट करने के लिए कंपनी के पास कितनी इक्विटी है, ये इन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अब जैसे मान लो कंपनी की जो डेट इक्विटी रेशो है वो टू इज टू वन है, इसका मतलब क्या है कि एक डेट को पे करने के लिए कंपनी के, कंपनी के पास maximum to maximum two time of equity होनी चाहिए, मतलब एक रुपये को पेमेंट करने के लिए कंपनी के पास दो रुपये होने चाहिए, तभी कंपनी को एक आइडियल कंपनी माना जाता है। अगर कंपनी की रेशो थ्री इज टू वन है, इसका मतलब क्या है, कंपनी सेफ नहीं चल रही है, कंपनी का फंड आइडियल पड़ा हुआ है, कंपनी का फंड आइडियल पड़ा हुआ है, एक रुपए की पेमेंट करने के लिए आप तीन रुपए सिक्योर करके रखोगे, क्यों? पेमेंट तो एक ही रुपए करनी है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इसके कहने का मतलब क्या है कि वन डेट की पेमेंट करने के लिए आपको थ्री इक्विटी जो है वो आपके पास है, इसका मतलब क्या है कि वो पैसा आप कहीं दूसरी जगह यूज कर सकते थे। अगर आप एक लाख रुपए की पेमेंट करने के लिए आपने तीन लाख रुपए अपने पास रख रखे हैं, क्या मतलब है तुम्हारा ज़्यादा से ज़्यादा भाई आप दो लाख रुपए रख लो कि भाई इनकेस अगर इमरजेंसी आ गई पता नहीं कब देने पड़ जाए, तो maximum to maximum two lakh rupees रख लो। थ्री लाख का क्या मतलब है, एक लाख रुपए कहीं दूसरी जगह इन्वेस्ट कर दो, ठीक है। तो इससे ज़्यादा अगर आपकी रेशो अगर वन इज टू वन है, इसका मतलब क्या है, कंपनी की कंडीशन इतनी नहीं है कि कंपनी उनको जो है वो प्योरली आपको पे कर सके, ठीक है। तो ये चीज़ें हमारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो मतलब इन सब चीज़ों पे आपका जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो आपका डिपेंड करता है, ठीक है। ओके, सो इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है कॉस्ट ऑफ कैपिटल के, हम क्यों उसको कैलकुलेट करते हैं। देखिए, एक तो कंपनी की जो वैल्यू है वो आपकी मैक्सिमाइज होती है, क्योंकि आपको पता है कि भाई कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितनी है, तो उसके हिसाब से आप कोशिश करोगे कि भाई आपको इससे ज़्यादा रिटर्न मिले, ठीक है। तो आप कोशिश करते हो कि भाई जो शेयर होल्डर हैं उसको हम ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो पे करेंगे। आपको ये पता है कि आपके जब कॉस्ट ऑफ कैपिटल कम होती है तो आपकी जो वैल्यू ऑफ फर्म है वो मैक्सिमम होती है। कंपनी को बाहर वालों को कम पैसा देना है, तो ऑब्वियसली बात है कि कंपनी की जो वैल्यू ऑफ द फर्म है वो बढ़ जाती है। अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपकी बढ़ रही है तो वैल्यू ऑफ फर्म क्या हो जाएगी आपकी, डाउन हो जाएगी। ये मैंने आपको कैपिटल स्ट्रक्चर में भी बताया था आपको कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल का वैल्यू ऑफ फर्म पे क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। कैपिटल बजटिंग डिसीजन में मैंने आपको बता ही दिया था कि कैपिटल बजटिंग डिसीजन जब आप लेते हो तो उस टाइम पे आपको ये डिसाइड करना पड़ता है कि भाई कौन से प्रोजेक्ट को आप एक्सेप्ट करोगे, कौन से प्रोजेक्ट को आप एक्सेप्ट रिजेक्ट करोगे। तो वहां पर कॉस्ट ऑफ कैपिटल का जो मिनिमम कट ऑफ रेट आप डिसाइड करते हो या डिस्काउंटिंग रेट आप जो डिसाइड करते हो वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल के अकॉर्डिंगली ही डिसाइड करते हो, ठीक है। डिसीजन रिगार्डिंग लीजिंग, अब आपको ये सोचना है कि भैया हम जो है कोई सामान परचेज करें या उसको लीज पे ले लें, तो वहाँ पे भी आपको देखना पड़ेगा कि अगर हम लीज पे लेते हैं तो हमारा कितना खर्चा पड़ेगा, और अगर हम कोई और डिसीजन ले रहे हैं, मतलब लीज पे लें या परचेज कर लें, तो अगर आपको लग रहा है कि भाई परचेज करने से मुझे लीज पे लेने में ज़्यादा फ़ायदा है तो ऑब्वियसली बात है कि आप लीज पे ले लोगे। अगर आपको लग रहा है लीज तो बेकार है मेरी, उससे तो मेरा फ़ायदा है उस पर, मतलब परचेज करने में फ़ायदा है। आप अपना कोई सामान लेना है, for example if you want to purchase a new phone worth rupees 15,000 or 20,000, but you don't have cash, right? Or either if you have cash, then you have two option, either you can buy this much, this particular amount uh, new phone, or either you can go for EMI option, right? तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, दोनों में से कौन सा ऑप्शन चूज करोगे इसको आप इवेल्युएट कर लोगे। आप देखोगे कि भाई इससे ईएमआई में मुझे थोड़ा थोड़ा पैसा जाएगा, बट थोड़ी सी कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी, बट यहाँ पर सारा पैसा मेरा चला जाएगा, ठीक है। अब आप कितनी कॉस्ट बियर करते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। Management of working capital, working capital आपकी कितनी है, वर्किंग कैपिटल में कितना पैसा आ रहा है, क्योंकि वहां पे भी मैंने आपको बताया था कि वर्किंग कैपिटल में परमानेंट वर्किंग कैपिटल में पैसा कहाँ से लगेगा, टेम्परेरी वर्किंग कैपिटल में पैसा कहाँ से लगेगा, उसमें भी तो पैसा लगेगा आपका, तो वो भी आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो आपकी वर्किंग कैपिटल में भी यूज होती है, तो वहां पर भी आपको डिसाइड करना पड़ता है कि भाई इतना पैसा तो मुझे मिनिमम चाहिए ही चाहिए, भाई परमानेंट कैपिटल है उसमें तो पैसा मुझे चाहिए चाहिए, बाकी रह गया आपका फ्लक्चुएशन, फ्लक्चुएशन मेरे जिस हिसाब से होंगे उसके हिसाब से मुझे डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरी जो कैपिटल है वो कितनी आ रही है, राइट। डिविडेंड डिसीजन, क्योंकि डिविडेंड में भी क्या चाहिए, पैसा चाहिए। अब डिविडेंड जब आप पे करोगे तो आपको पैसा चाहिए, अब वो पैसा आपके पास कहाँ से आएगा वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा। तो डिविडेंड डिसीजन में भी आपके कॉस्ट ऑफ कैपिटल का फर्क पड़ता है। अगर मान लो मेरी कॉस्ट इतनी आ रही है और मुझे इतना रिटर्न बाहर से आ रहा है, मतलब मेरी कॉस्ट टेन परसेंट आ रही है लेकिन बाहर से मुझे जो वो एट परसेंट आ रहा है, तो मैं आपको जो डिविडेंड कैसे पे करूँगा, मेरे पास पैसा ही नहीं है इतना, ठीक है। Determination of capital structure, capital structure में तो ऑब्वियसली बात है कि आपको डेट से पैसा लेना है या आपको इक्विटी से पैसा लेना है, तो आप यही डिसाइड करते हो यहाँ पे कि वो मुझे डेट से पैसा लेना चाहिए या इक्विटी से पैसा लेनी चाहिए। अगर कंपनी ने डेट बढ़ाया तो मेरा इक्विटी पे क्या फ़र्क पड़ेगा, यही चीज़ें बताई थी मैंने आपको कि अगर कंपनी डेट बढ़ाती है तो उसका इक्विटी पे क्या फ़र्क पड़ेगा, इक्विटी पे फ़र्क पड़ेगा भी या नहीं पड़ेगा, क्योंकि डेट एक चीपर सोर्स होता है, इक्विटी एक महंगा सोर्स होता है।
तो वहाँ पर आपको जो वो ये चीज़ें वो करनी है। इवेल्युएशन ऑफ फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, मतलब कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल को कैलकुलेट करना पड़ेगा। मतलब आपको ये देखना पड़ेगा कि भाई कंपनी की जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है अगर वो ज़्यादा आ रही है, इसका मतलब क्या है, कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल कम आ रही है, इसका मतलब क्या है, कंपनी को ईजिली फाइनेंस अवेलेबल हो रहा है, इजी टर्म्स एंड कंडीशन पे फाइनेंस अवेलेबल हो रहा है। कंपनी की गुडविल अच्छी है तो ऑब्वियसली बात है कोई बंदा पैसे दे देगा। अगर कंपनी की गुडविल अच्छी नहीं है तो वहाँ पर कंपनी को कैपिटल को अरेंज करने में बहुत दिक्कत आएगी। ठीक है, तो ये चीज़ें हमारी इसमें आ जाती हैं। ओके, नेक्स्ट आता है टाइप ऑफ कॉस्ट। ठीक है, हमारी कॉस्ट जो होती है वो कितने तरीके की होती है। ठीक है, तो इसमें डायरेक्ट कॉस्ट और इनडायरेक्ट कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट, हिस्टोरिकल कॉस्ट और फ्यूचर कॉस्ट, ठीक है, संक कॉस्ट और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, इंडिविजुअल कॉस्ट और कंपोजिट कॉस्ट, इम्प्लिसिट कॉस्ट और एक्सप्लिसिट कॉस्ट। ये क्लासिफिकेशन है आपकी। ठीक है, इनमें से कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको पता हैं? हम्म, थोड़ा सा आइडिया है, कोई बात नहीं। देखो डायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है और इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है, मतलब वो कॉस्ट जिसका खर्चा आप एक डायरेक्टली किसी एक पर्टिकुलर आइटम से चार्ज कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल ये कोई एक टीचर है, ये एक स्टूडेंट को पढ़ा रहा है, तो इस टीचर की जो सैलरी है वो इस स्टूडेंट से ही चार्ज करी जाएगी। तो यहाँ पर क्या है, डायरेक्ट कॉस्ट है। ठीक है, एक स्टूडेंट चार टी-, चार, एक टीचर जो है वो चार स्टूडेंट को पढ़ा रहा है। अब आप ये तो नहीं कह सकते कि भाई ए का खर्चा हम बी से निकाल लेंगे भाई, क्योंकि अब ए की सैलरी मतलब जो है वो हम बी से निकालेंगे। यहाँ पर आप क्या करोगे, इनको प्रपोर्शनेट कर दोगे। ठीक है, अब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आपने कोई फेविकॉल लिया और फेविकॉल से आपने फेविकॉल जो था वो आपने उससे टेन मेजेस में काम किया, जो टेबल है उस पर आपने काम किया। ठीक है, तो अब आप फेविकॉल का जो खर्चा है वो किसी एक पर्टिकुलर टेबल से तो आप नहीं निकाल सकते। ठीक है, तो वो आपने सब में यूज करा है आपने, तो ऐसा खर्चा जो आपका सब में यूज हुआ है, मतलब जिसको आप किसी एक पर्टिकुलर यूनिट से आप चार्ज नहीं कर सकते, तो उसको बोलेंगे इनडायरेक्ट कॉस्ट। और डायरेक्ट कॉस्ट मतलब जो जिसका खर्चा आप एक पर्टिकुलर यूनिट से चार्ज कर सकते हो उसको हम क्या बोलेंगे, डायरेक्ट कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट का मतलब क्या होता है, जो फिक्स होती है at the zero level of production, मतलब जो प्रोडक्शन चाहे आपकी हो चाहे प्रोडक्शन आपकी ना हो, लेकिन ये आपकी फिक्स रहेगी, इसका बाकी लेवल ऑफ आउटपुट से कोई फर्क आपका नहीं पड़ेगा। आउटपुट है तब भी आपको देनी है, आउटपुट नहीं है तब भी आपको देनी है। लाइक आपका रेंट है, इंश्योरेंस है, ये आपको पे करना ही करना है। अगर आपका मंथ का रेंट है, चाहे आप एक दिन रहो इसमें बिल्कुल मत रहो, तब भी आपको मंथली पे करना ही करना है, ठीक है। और ऐसे ही आपकी कार का इंश्योरेंस है, चाहे आप एक दिन चलाओ, दस दिन चलाओ, पंद्रह दिन चलाओ, पूरे महीने चलाओ, पूरे साल भर चलाओ, वो आपको पे करना ही करना है। वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट का मतलब क्या है, ये आपके लेवल ऑफ आउटपुट पे डिपेंड करेगा कि इसमें अगर आपका जो है ये आपके लेवल ऑफ आउटपुट के हिसाब से डिपेंड करेगा। जैसे लाइक आपका रॉ मटेरियल की कॉस्ट है, लेबर की कॉस्ट है, वेजेस वगैरह हैं, तो वो सारा आपका जो है, अगर आपका ये चीज़ बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, तो ये चीज़ आपकी बढ़ेगी। लाइक आपका कॉस्ट ऑफ फ्यूल, ठीक है, जो भी आप फ्यूल कंजम्पशन करोगे अपनी कार में तो उसका जो भी खर्चा आएगा वो आप क्या करोगे, मतलब अगर आप कम चलाओगे तो कम फ्यूल यूज़ होगा, ज़्यादा चलाओगे तो ज़्यादा यूज़ होगा, तो उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। लेकिन इंश्योरेंस तो आपको पूरे साल का देना पड़ेगा। हिस्टोरिकल कॉस्ट और फ्यूचर कॉस्ट, हिस्टोरिकल कॉस्ट मतलब जो अब तक आप कॉस्ट इनकर्ड कर चुके हो। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एक प्रोजेक्ट में मैं दस लाख रुपए इन्वेस्ट कर चुका हूँ, तो वो मेरी हिस्टोरिकल कॉस्ट है। अब इसके अलावा इस पर्टिकुलर डेट के बाद मुझे फ्यूचर में कितना पैसा और चाहिए, तो जो मैं फ्यूचर में इनकर करूंगा that is your future cost. कोई प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने से पहले या प्रोजेक्ट को मैं इवेल्युएट कर रहा हूं तो मैंने ये सोचना पड़ेगा कि इसकी हिस्टोरिकल कॉस्ट कितनी, कितना पैसा अब तक मैं खर्च कर चुका हूँ। जो पैसा मैं खर्च कर चुका हूँ वो मेरी हिस्टोरिकल कॉस्ट है, और जो पैसा मुझे आगे फ्यूचर में चाहिए, अब ऐसा तो है नहीं कि प्रोजेक्ट में एक बार पैसा लगाया फिर आपको लगाना नहीं है, आगे टाइम टू टाइम आपको पैसा लगाना पड़ता है। तो जो पैसा आप फ्यूचर में लगाओगे वो आपकी क्या होती है, फ्यूचर कॉस्ट। ये बिल्डिंग मैंने बनाई, ठीक है, ये इस बिल्डिंग को मैंने सेटअप किया, सेटअप करने में मेरा दस करोड़ रुपए का खर्चा हुआ, तो दस करोड़ रुपए तो मेरे खर्च हो चुके हैं। अब मान लो मुझे आगे रन करने के लिए कोई इक्विपमेंट खरीदना है, कोई और मुझे कोई चीज़ खरीदनी है, तो उसका जो मेरा खर्चा आएगा वो क्या है, मेरी फ्यूचर कॉस्ट। मतलब जो मुझे आगे एक्सपेंसेस करने हैं तो वो मेरा क्या है, फ्यूचर कॉस्ट। नेक्स्ट है आपका संक कॉस्ट और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। संक कॉस्ट का मतलब होता है वो कॉस्ट जो आपकी डूब चुकी है वो आपका रिकवर नहीं होगा, तो उसको हम क्या बोल देंगे, संक कॉस्ट बोल देंगे। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या होता है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब ये होता है कि the cost of next best alternative. आपके पास जो भी बेस्ट ऑल्टरनेटिव था उसकी जो कॉस्ट आपने बियर करी वो आपके पास, उसको हम क्या बोलेंगे, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बोलेंगे। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आपके पास थ्री आवर्स हैं आपके पास, लेकिन ऑप्शन आपके पास दो हैं, या तो आप मूवी देख लो या आप पढ़ाई कर लो। ऑब्वियसली बात है कि आप मूवी देखोगे, पढ़ाई तो करोगे नहीं, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। जैसे मान लो जो भी आपके आप ऑप्शन चूज करोगे, ऑब्वियसली बात है एक टाइम पे आप एक ही काम कर पाओगे। इधर तो ऐसा तो है नहीं कि कान में आपने ईयरफोन लगा लिए और इधर आप पढ़ाई भी कर रहे हो, सामने आप मूवी देख रहे हो, तो देर इज नो यूज, ना तो आपका ध्यान पढ़ाई में रहेगा ना ही आपका ध्यान मूवी में रहेगा, ठीक है। तो इसमें आप क्या करोगे, इसमें आप जो है आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप मूवी देख लो या आप अपना जो पढ़ाई कर लो। अगर आप पढ़ाई करते हो तो आप मूवी छूट जाएगी आपकी, लेकिन आप मूवी देखते हो तो आपकी पढ़ाई छूट जाएगी। तो it is totally depend upon you. लेकिन एक अगर आप एक चीज करते हो दूसरी चीज तो आपकी छूटेगी ही छूटेगी। तो जो जिस चीज की आप कॉस्ट बियर करोगे फिर आपको लगेगा अरे यार कल की मूवी में क्या हुआ होगा, ठीक है।
मूवी देख लोगे तो फिर आप लग, आपको लगेगा एग्जाम में बैठे बैठे आपको ध्यान आएगा कि यार उस टाइम पे अगर हम पढ़ लेते तो आज ये वाला क्वेश्चन हमें आ जाता। तो ऑब्वियसली बात है कहीं ना कहीं तो मतलब आप एक चीज़ तो आप मिस करोगे, ठीक है। तो वो जो चीज़ आप मिस करोगे उसको हम क्या बोलेंगे, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। मान लो अगर आप यहाँ पर आपने एडमिशन लिया, एडमिशन लेने के बाद आपने कॉस्ट पे करी, उस कॉस्ट का आप क्या क्या कर सकते थे, आप शॉपिंग कर सकते थे, आप अपना जो है वो और कोई कई सारे ऑप्शन थे आपके पास, ठीक है। तो उसमें से जो जो ऑप्शन थे कहीं ना कहीं तो मतलब उन चीज़ों को आपने मिस कर दिया, ठीक है। तो वो जो चीज़ है वो हमारी क्या है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। इंडिविजुअल कॉस्ट और कंपोजिट कॉस्ट। अगर आप इंडिविजुअल इंडिविजुअल आइटम की कॉस्ट निकालते हो उसको बोलते हैं इंडिविजुअल कॉस्ट। अगर आप सबको कंबाइंड कर देते हो तो उसको क्या बोलते हैं, कंपोजिट कॉस्ट। जैसे मैंने आपको बोला कि भाई आपने कहाँ कहाँ से पैसा लिया, आपने बताया कि सर मैंने इतना लोन लिया है, तो लोन का खर्चा आप अलग निकालो कि भाई लोन की कॉस्ट कितनी आ रही है। आपने बताया सर मैंने इक्विटी शेयर से पैसा लिया है, इक्विटी की इक्विटी का खर्चा आप अलग निकालो, ठीक है। आपने बताया मैंने डेट इशू करे हैं, डेट का खर्चा अलग निकालो, कॉस्ट ऑफ डेट आप अलग निकालो। तो जब मैं इंडिविजुअल इंडिविजुअल आइटम की कॉस्ट निकाल रहा हूँ तो that is called individual cost. जब मैं आपको बोल दूँ कि भाई सबके मुझे कंबाइंड कॉस्ट बता दो कि ओवरऑल कितना खर्चा आ रहा है, मान लो मैंने आपसे पूछा भाई ओवरऑल कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपकी कितनी आ रही है, तो आप ये थोड़ी बताओगे सर 2.05% आ रही है मेरी डेट की और 6.7% आ रही है मेरी इक्विटी की या 10% आ रही है मेरी इसकी, तो ऐसा थोड़ी होता है। वहां पर मैं क्या करूंगा, सबको मैं कंबाइंड करूंगा, कंबाइंड करने के बाद आपको बताना है कि मेरी कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितनी आ रही है, ठीक है। इम्प्लिसिट कॉस्ट और explicit cost, this is very important, ठीक है। तो ये क्या होती है, ओके कोई दिक्कत नहीं, आज सुन लोगे, ठीक है, कोई बात नहीं। देखो इम्प्लिसिट कॉस्ट का मतलब क्या होता है, ये वो खर्चे होते हैं जो इम्प्लाइड होते हैं, खर्चे होते नहीं हैं बट इम्प्लाइड होते हैं। अकाउंटिंग में पूरा दिखाओगे कि हाँ भैया हमने खर्चा करा, खर्चे होते नहीं हैं। जैसे मान लो for example you are paying salary to yourself, आपका खुद का बिजनेस है, ठीक है, प्रॉफिट तो आप कमाओगे कमाओगे। अब आप ये कह रहे हो कि भैया मैंने बिजनेस सेटअप करा है तो प्रॉफिट तो मेरा हक है, वो तो मुझे वैसे भी मिलता, लेकिन मैं सवेरे से लेके शाम तक यहाँ बैठा रहता हूँ, जो सबको बोलता हूँ कि भैया ये काम कर लो, ये काम कर लो, ये काम कर लो, इसकी जगह अगर मैं किसी और पर्सन को रखता तो उसको सैलरी देता मैं नहीं देता? देता ना। तो इसलिए मैं ये जो है अपने पचास हज़ार रुपये सैलरी अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर रहा हूँ, सैलरी टू माई सेल्फ। तो ये खर्चा क्या हुआ, बिजनेस आपका, पैसा आपका, भाई आपने खुद के बिजनेस से खुद को सैलरी दी है, तो ये खर्चा क्या है, ये खर्चा आपका इंप्लाइड कॉस्ट है। अब आप ऐसे समझो, मेरे पास कोई बिल्डिंग वैकेंट पड़ी थी, मैंने क्या कर दिया उसमें ऑफिस खोल लिया। क्या कर दिया मैंने उसमें, ऑफिस खोल लिया। जब मैंने ऑफिस खोला, अब आप मुझे एक चीज बताओ कि अगर इस बिल्डिंग को मैं कहीं पे रेंट पे देता, भाई मेरी बिल्डिंग पड़ी थी मैं उसको रेंट पे देता, या मैं कहीं और से रेंट पे लेता, मेरा खुद का नहीं होता तो मैं बाहर से रेंट पे लेता, तो उसको भी मैं रेंट देता।
देता कि नहीं देता? तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे रेंट टू सेल्फ या रेंट ऑफ बिल्डिंग वो मैं खुद के अकाउंट में ट्रांसफर कर रहा हूँ। तो वो मेरा क्या है, खर्चा देखा जाए तो है, लेकिन नहीं भी है, क्योंकि भाई बिल्डिंग तो आपकी अपनी है। तो वो जो है मेरा क्या है, इम्प्लाइड कॉस्ट है। अब जैसे मान लो मेरे पास कोई पैसा पड़ा था दस लाख रुपए, वो मैंने उठा के बिजनेस में लगा दिया। जब मैंने बिजनेस में लगाया तो अब आप मुझे ये बताओ कि अगर ये पैसा मैं बाहर लगाता तो ऑब्वियसली बात है कि मुझे रिटर्न आता, या अगर मेरे पास नहीं होता पैसा तो मैं बाहर से भी पैसा लेता। भैया आप ये भी समझो कि बाहर से पैसे आप लेते, बाहर से पैसे लेते तो उसको भी आप कुछ पेमेंट करते, वो जो आप पेमेंट करते तो यहाँ पे आपने लिख दिया कॉस्ट ऑफ कैपिटल या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। वो जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपने वहाँ पर लिखा है वो आपका क्या है, इम्प्लिसिट कॉस्ट। ये वो खर्चा है जो आप एक्चुअल में पे कर रहे हो। अगर आपने ऑफिस रेंट पे लिया है तो आप ऑब्वियस ही बात है कि आप रेंट पे कर रहे हो। अगर आपने कैपिटल जो है वो ली है बाहर से, लोन लिया है आपने, तो ऑब्वियस ही बात है you are paying some certain amount to them, right. अगर आपने मान लो भाई आप कहीं पे वर्किंग कर रहे हो या आपने किसी को सैलरी पे रखा है, आपने मैंने क्या करा, एक मैनेजर रख दिया अपनी कंपनी के लिए, वो जो कंपनी के लिए मैंने मैनेजर रखा वो मेरा क्या है, उसको मैं सैलरी पे करूंगा, वो जो सैलरी पे करूंगा that is your explicit cost. समझ गए? सारे पॉइंट क्लियर है आपको? Direct cost, indirect cost, fixed cost, variable cost, historical cost, future cost, sunk cost, opportunity cost, individual cost, composite cost, implicit cost, explicit cost. हम सारी कॉस्ट को भूल जाएंगे सिवाय इन दोनों के। इन दोनों का यहां पर बहुत यूज होने वाला है, इंडिविजुअल कॉस्ट का भी, कंपोजिट कॉस्ट का भी। इंडिविजुअल कॉस्ट का इसलिए क्योंकि इंडिविजुअल इंडिविजुअल जितने भी आइटम से पैसा लिया आपने सबकी कॉस्ट निकालोगे, और कंपोजिट मतलब लास्ट में आप सबको जो है वो कंबाइन करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो आज की क्लास हमारी इसी के ऊपर है। तो सबसे पहला जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे कॉस्ट ऑफ डेट की। देखो आज की क्लास में थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों चीजें होने वाली हैं, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ डेट का मतलब क्या होता है, डेट का मतलब क्या होता है, डिबेंचर, मतलब एक तरीके से लोन होता है हमारा, ठीक है। अगर हमने डेट लिया है किसी से तो उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे के डी से। के डी मतलब cost of debt, K stand for cost और डी स्टैंड फॉर डिबेंचर या डेट, ठीक है। तो उसके बदले में हम उनको क्या पे करेंगे, इंटरेस्ट पे करेंगे। ऑब्वियसली बात है कि जो डिबेंचर होल्डर होते हैं उनको हमें क्या क्या पे करना होता है, एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट उनको पे करना पड़ता है। तो यहाँ पर क्या है, the amount of interest payable, वो जो इंटरेस्ट हम उनको पे कर रहे हैं वो हमारे लिए क्या हो गई, कॉस्ट ऑफ डेट हो गई, ठीक है। तो वो जो कॉस्ट ऑफ डेट है आपकी, उसी चीज को हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। तो वो जो कंसीडर उसको जो हमने उनको अमाउंट पे किया है in the form of interest, तो डिबेंचर होल्डर के लिए वो इनकम है और हमारे लिए वो एक्सपेंसेस है, उन्होंने जो पे किया वो हमारे लिए वो खर्चा है, ठीक है। तो cost of capital is much cheaper than cost of capital raise, मतलब डेट से जो हम पैसा लेते हैं वो हमारा चीपर होता है और उसके बदले में हम उनको जो है, जो भी है हमारा, हम उनको क्या करते हैं, एक पेमेंट करते हैं। वो जो इंटरेस्ट के हमने पेमेंट करी है वो सारा हमारा किसमें आ जाएगा, कॉस्ट ऑफ डिबेंचर में आ जाएगा। ठीक है, वो सस्ता क्यों होता है, कई बार ये भी चीज पूछी जाती है कि कॉस्ट ऑफ डेट जो होता है वो हमारा सस्ता क्यों होता है, क्योंकि इसमें interest paid on debt capital is tax deductible. मतलब जो भी हम इंटरेस्ट पे करते हैं उस पे, उसको, उसको हम जो है एक तो हमें टैक्स बेनिफिट मिल जाता है, क्योंकि इंटरेस्ट क्या हो गया, हमारी लायबिलिटी हो गई, उसको हम जब भी हम इनकम टैक्स फाइल करेंगे तो जितना भी हम इंटरेस्ट पे करेंगे उतना हमें इंटरेस्ट का बेनिफिट मिल जाएगा। तो उसमें से हम टैक्स जो वो, और इंटरेस्ट जो है टैक्स पे करने से पहले पे किया जाता है। जो डिबेंचर होल्डर को जो पेमेंट करी जाती है वो टैक्स पे पेमेंट करने के पहले करी जाती है, टैक्स इसके बाद पे किया जाता है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि भाई टैक्स का बेनिफिट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। डिबेंचर आर टू टाइप, हमारे दो तरीके के डिबेंचर होते हैं, एक होते हैं रिडीमेबल, एक होते हैं इरिडीमेबल। अब ये रिडीमेबल क्या होते हैं और इरिडीमेबल क्या होते हैं। रिडीमेबल का मतलब होता है कि इनको after a particular period of time आपको आपका पैसा वापस देना है, मतलब रिडीम करना है। रिडीम मतलब आपको उनका पैसा देना है। ऑब्वियसली बात है कि मैंने अगर आपके डिबेंचर 10 साल के लिए हैं तो 10 साल के बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, आपको आपका पैसा वापस करना पड़ेगा। उस टाइम पे जो मैं वैल्यू पे करूंगा that is called your redeemable value. भाई 100 रुपए का डिबेंचर मैं कितने रुपए में आपको पे करूंगा, उस टाइम पे जो मैं पे करूंगा आपको that is your redeemable value. ठीक है, इरिडीमेबल, इरिडीमेबल वाले ऐसा नहीं है कि आपको पैसा नहीं दिया जाएगा, लेकिन इसमें टाइम पीरियड कोई फिक्स नहीं होता है। इसमें दो तरीके होते हैं, या तो कंपनी जब वाइंड अप हो तब आपको पैसा मिलेगा, या कंपनी के बाद जब सफिशिएंट फंड अवेलेबल हो जाए तब कंपनी ये कह देती है कि भैया हम आपको पैसा जो वो वापस दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो टाइम पीरियड है वो फिक्स नहीं होता है। क्वेश्चन में हमें दोनों ही चीजें आ सकती हैं कैलकुलेट करने के लिए, कॉस्ट ऑफ रिडीमेबल कैलकुलेट करो या आपका इरिडीमेबल जो है उसको कैलकुलेट करो। ये हमें आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि भाई ये रिडीमेबल है या इरिडीमेबल है। रिडीमेबल में आपको नंबर ऑफ ईयर्स आपको गिवन होंगे और इरिडीमेबल में आपको नंबर ऑफ ईयर्स गिवन नहीं होंगे। ठीक है, ये चीज समझ आ गई। बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है आपको कि मतलब आपको क्या दिया, इंटरेस्ट पे किया, वो जो इंटरेस्ट आपने पे किया वो मेरी क्या हो गई, कॉस्ट ऑफ डेट हो गई। तो इंटरेस्ट जो होता है वो मेरा टैक्स डिडक्टेबल होता है, मतलब टैक्स से पहले पे किया जाता है और ये कंपलसरी लायबिलिटी होती है, इसका हमें टैक्स बेनिफिट भी मिलेगा हमारा। जब भी हम इनकम टैक्स में रिटर्न पे करेंगे तो जो भी हमने इंटरेस्ट पे किया है उसका हमें टैक्स एडवांटेज यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ तक चीजें समझ आई, आगे बढ़े। ओके, तो यहाँ पर ये जो चीज है वो बहुत इंपॉर्टेंट है मान लीजिए। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको ये चीज ध्यान रखनी है। देखो हम इंटरेस्ट पे करेंगे अपॉन में नेट प्रोसीड ब्रैकेट में 1 माइनस टी, ये उनके लिए है जब आपका इरिडीमेबल हो। ठीक है, ये फॉर्मूला आप नोट डाउन कीजिए, इंटरेस्ट अपॉन में नेट प्रोसीड ब्रैकेट में 1 माइनस टी।
ठीक है, इंटरेस्ट जो हम पे कर रहे हैं, नेट प्रोसीड कि अगर मैं इनको डिबेंचर अगर मैं आज इशू करता हूं तो मुझे कितना पैसा मिलेगा। इसमें तीन चीजें आती हैं, पार, प्रीमियम और डिस्काउंट। ये चीजें पता है आपको। पार का मतलब है हंड्रेड का डिबेंचर आप हंड्रेड में इशू कर रहे हो, हंड्रेड का डिबेंचर वन ट्वेंटी में या ज़्यादा में, जो भी आप एक्स्ट्रा अमाउंट पे आप कर रहे हो, और डिस्काउंट मतलब हंड्रेड का आप नाइन्टी में कर रहे हो। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, नेट प्रोसीड। भाई हमें कितना पैसा मिलेगा अगर मैं आज की डेट में अगर कोई डिबेंचर इशू करता हूँ सौ रुपए का, तो मुझे कितना पैसा वापस मिलेगा। जितना पैसा मुझे मिलेगा that is your net proceed. जितना आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो वो हमारा इसमें आ जाएगा। ठीक है, ये फॉर्मूला है। टैक्स की डिडक्शन आपने करी इसमें से, और इसमें से टैक्स, क्योंकि टैक्स आप इसमें से टैक्स का बेनिफिट आप यहाँ पर देखोगे, क्योंकि टैक्स पे करने से पहले आप जो है वो ये चीज़ें कैलकुलेट कर रहे हो। ठीक है, इंटरेस्ट, नेट प्रोसीड और टी स्टैंड फॉर टैक्स। अगर मान लो यही आपके रिडीमेबल होते, अगर यही आपके रिडीमेबल होते तो आपका फॉर्मूला चेंज हो जाता। फॉर्मूला क्या चेंज हो जाता, इंटरेस्ट ब्रैकेट में वन माइनस टी, ये तो हम पहले भी दे रहे थे। ठीक है, आप पहले फॉर्मूले को समझ लो, उसके बाद आप उसको लिखना। ठीक है, ये चीज आपकी हो गई, plus redeemable value minus net proceed upon में N divided by redeemable value, redeemable value plus net proceed divided by two. ये हमारा इसका फॉर्मूला था। अब आपको यहाँ पर डिफरेंस समझना पड़ेगा रिडीमेबल वैल्यू का और नेट प्रोसीड का। रिडीमेबल वैल्यू वो वैल्यू होती है जो आपको पे करनी है रिडीम के टाइम पे। ये आपका तभी यूज होगा जब आप उसको रिडीम करोगे। मान लो क्वेश्चन साइलेंट है, क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला है, तो आप जो फेस वैल्यू है उसी को आप क्या मानोगे, रिडीमेबल वैल्यू मानोगे। अदरवाइज ये प्रीमियम पे ही रिडीम होते हैं। सौ रुपये का डिबेंचर आप नब्बे में थोड़ी दोगे, दो साल बाद, तीन साल बाद, चार साल बाद, कोई लेगा ही नहीं आपसे। ठीक है, और नेट प्रोसीड जो आपको आज के टाइम में मिलेगा, मतलब आज के टाइम में जो भी मेरी मार्केट वैल्यू है वो मेरा नेट प्रोसीड रहेगा। अगर मान लो क्वेश्चन में दो वैल्यू गिवन है आपको और आपको यही समझ नहीं आ रहा है कि कौन सी रिडीमेबल वैल्यू है और कौन सी नेट प्रोसीड है, तो आप हमेशा ध्यान रखना कि नेट प्रोसीड हमेशा कम रहता है, रिडीमेबल वैल्यू हमेशा ज़्यादा रहेगा। ठीक है।
तो ये चीज़ आ गई। एन क्या है मेरा, नंबर ऑफ ईयर्स, कितने साल में मेरा रिडीम होगा, और यहाँ पर ये जो है इन दोनों को आप ऐड करोगे और दो से आप डिवाइड करोगे। ये हमेशा दो से ही डिवाइड करोगे, ये एन आपका क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली बदलता जाएगा। पाँच साल का है, दस साल का है, जैसा भी है, आप उसको कैलकुलेट करो और कैलकुलेट करने के बाद आप यहाँ पे बता दोगे। अगर आपका इरिडीमेबल है तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे, अगर आपका रिडीमेबल है तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे। ठीक है, ये चीज समझ आ गई। आगे बढ़े, ठीक, चलिए देखिए ये क्वेश्चन है, Zeed limited issue 12% debenture of face value of rupees 100 for 60 lakh. Company को 60 लाख रुपीस चाहिए, कंपनी ने क्या करा, हंड्रेड हंड्रेड रुपीस के डिबेंचर इशू कर दिए। ठीक है, the floating charges of the issue is 5% on the face value. Floating charges क्या होते हैं? फ्लोटिंग चार्जेस वो चार्जेस होते हैं जो कंपनी ने, कंपनी जब भी डिबेंचर इशू करती है तो कंपनी को कुछ कमीशन देना पड़ता है, कुछ नोटिंग चार्जेस वगैरह, वो चार्जेस आपको देने पड़ते हैं। वो चार्जेस जो हैं आपके, जो भी आपकी वैल्यू आपको मिलती है वो नेट प्रोसीड उसमें से आपके माइनस हो जाते हैं। जैसे मान लो सौ रुपये का आपका डिबेंचर था, उसमें से पाँच परसेंट आपके जो है फ्लोटिंग चार्जेस हैं, तो सौ का पाँच परसेंट कितना हो गया, पाँच रुपये। तो आपको जो पैसे मिलेंगे वो कितने मिलेंगे, नाइन्टी फाइव रुपीज़ मिलेंगे। वो फ्लोटिंग चार्जेस आपके वहाँ पे माइनस हो जाते हैं। ठीक है, interest is payable annually and debenture are redeemable at the premium of ten percent. ठीक है, आफ्टर द टेन ईयर, मतलब कितने साल के लिए, दस साल के लिए। ठीक है, ये चीज हो गई। What will be the cost of debenture if tax rate is fifty percent. Formula याद है आपको, उसने क्या बोला था फॉर्मूले में, इंटरेस्ट ब्रैकेट में one minus T plus redeemable value minus net proceed divided by N upon में आपका redeemable value plus net proceed divided by two. अब देखो interest, it is advice to you कि अगर आपको फेस वैल्यू पता है तो फेस वैल्यू के हिसाब से ही आप क्वेश्चन करें, आप टोटल अमाउंट पे ना जाएँ, क्योंकि टोटल अमाउंट में फिर कैलकुलेशन आपकी बढ़ जाएगी। ठीक है, अब आपको क्या है, इंटरेस्ट कितना देना है आपको, इंटरेस्ट आपको पता है, ये जो परसेंटेज जो होती है ये आपके इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करती है। ट्वेल्व परसेंट यानी सौ रुपए का डिबेंचर, ट्वेल्व परसेंट क्या हो गया, बारह रुपए। तो इंटरेस्ट कितना हो गया मेरा, बारह रुपए। टैक्स फिफ्टी परसेंट तो zero point five zero, fifty percent भी लिख सकते हो। रिडीमेबल वैल्यू, अब देखो इसने क्या बोला है, redeemable at the premium of ten percent, मतलब रिडीम कर, मतलब जब आप रिडीम करोगे तो आपको सौ रुपये का डिबेंचर कितने में देना पड़ेगा, एक सौ दस रुपये में, ठीक है, ये चीज आ गई। अच्छा, एन आपको पता है कितना, टेन, बचा क्या आपका नेट प्रोसीड। नेट प्रोसीड में उसने क्या बोला कि भाई पाँच परसेंट तो आपका क्या है, फ्लोटिंग चार्जेस है, तो ठीक है, आपका फेस वैल्यू कितनी की है, हंड्रेड की, पाँच परसेंट क्या हो गया फ्लोटिंग चार्जेस, कितना पे करेगा आपको, मिलेगा कितना आपको, नाइन्टी फाइव रुपीज। ऑब्वियसली बात है कि ये जो रिडीमेबल वैल्यू होती है वो ज़्यादा होती है और नेट प्रोसीड आपका कम होता है। कुछ नहीं करना, फॉर्मूले में आपको वैल्यू पुट करनी है और आपको आंसर निकालना है। सारी वैल्यू आपको पता चल गई, इंटरेस्ट आपको पता चल गया, टैक्स आपको पता चल गया, रिडीमेबल वैल्यू आपको पता चल गई, एन आपको पता चल गया, नेट प्रोसीड आपको पता चल गया। फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो और आप आंसर बताओ, है ना। ये चीज हो गई आपके वन माइनस टी और आपका रिडीमेबल वैल्यू और जो नेट प्रोसीड है आपका वो आपने देख लिया। यहाँ पे बारह रुपये आपका वो था, वन माइनस टैक्स, और ये आपका hundred minus ninety five upon में टेन, ठीक है, नंबर ऑफ ईयर्स आपके हो गए। और यहाँ पे दोनों को आप ऐड करो, दो से आप डिवाइड कर दो, ठीक है, ये चीज़ आपकी हो गई। इसको आपने सॉल्व करा, ये कितना हो गया जीरो पॉइंट फाइव, मल्टीप्लाई किससे करोगे, बारह से, बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, बारह पंजे साठ, तो ये हो गया सिक्स। और यहाँ से ये कितना हो गया, आप हंड्रेड में से नाइन्टी फाइव जाएंगे तो कितना, हंड्रेड एंड टेन में से नाइन्टी फाइव जाएंगे तो कितना बचेगा, fifteen, fifteen divide by ten, one point five, ये हो गया वन पॉइंट फाइव। और इनको आप ऐड करो और दो से डिवाइड कर दो, ये आ जाएगा आपका इतना, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे इतना आ जाएगा, परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे इतना आ जाएगा। परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो इसका मतलब क्या होता है, zero point zero seven three multiplied by hundred. जब मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करोगे तो ये पॉइंट उठ के आपका दो डिजिट आगे आ जाएगा, तो ये आंसर कितना आएगा, सेवन पॉइंट थ्री। तो मतलब आपका जब भी आप डिबेंचर इस टाइप की कंडीशन में आप डिबेंचर इशू करोगे तो आपका खर्चा कितना आएगा, सेवन पॉइंट थ्री परसेंट। सिंपल सा है, ठीक है। इसी टाइप के क्वेश्चन आपके आते हैं। नेक्स्ट है आपका कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर, ठीक है, ये आपका डिबेंचर का था। अब आपको क्या करना है, प्रेफरेंस शेयर्स, ठीक है। देखो प्रेफरेंस शेयर्स के उसमें क्या रहेगा आपका, प्रेफरेंस शेयर्स का भी बहुत आसान है, इसमें भी कुछ नहीं करना है। जिसको डिबेंचर समझ आ गया उसको प्रेफरेंस शेयर्स भी समझ आ जाएगा। कैसे समझ आ जाएगा, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर्स में हम क्या देते हैं, डिविडेंड। डिविडेंड भी इनका फिक्स रहता है कि भाई इतना इतना परसेंटेज आपको डिविडेंड के फॉर्म में आपको देना ही देना है, अगर कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है तो।
ठीक है, तो कंपनी जितना उनको डिविडेंड पे कर रही है वो हमारा क्या है, कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स। वो जो कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स है वो आपका यहाँ पर आता है। देखो नॉर्मली पहले आपने क्या किया था, इंटरेस्ट ब्रैकेट में वन माइनस टी अपॉन में नेट प्रोसीड, डिबेंचर में आपने यही किया था। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटरेस्ट की जगह देना है आपको डिविडेंड। टैक्स आप ऑलरेडी पे कर चुके हो, क्योंकि जो डिविडेंड पे किया जाता है वो आपका टैक्स के बाद ही रहता है, तो डिविडेंड इंटरेस्ट का पंगा आपका हट जाएगा, अपॉन में net proceed, simple dividend upon में नेट प्रोसीड, अगर आपका इरिडीमेबल है तो ठीक है। अगर आपका रिडीमेबल है, रिडीमेबल वाले में भी सेम वही पंगा है। पहले आप क्या करते थे, इंटरेस्ट ब्रैकेट में one minus T plus net proceed आपका रिडीमेबल वैल्यू, ये है ना आपका, मतलब पहले आप क्या करते थे, यहां पर आप इंटरेस्ट ब्रैकेट में one minus T plus redeemable value minus net proceed upon में एन, है ना। और यहां पर आप क्या करते थे, रिडीमेबल वैल्यू माइनस वो आपका net proceed divided by two, add, अब इन दोनों को आप ऐड करोगे, दो से आप डिवाइड कर दोगे। लेकिन यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे जो वो दो चीजें चेंज करनी है, इंटरेस्ट की जगह क्या कर दो आप, डिविडेंड, और उसकी जगह मतलब टैक्स का जो पंगा है वो आपका हट ही जाएगा, ठीक है। बाकी चीजें आपकी सेम रहेंगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि टैक्स तो आप ऑलरेडी पे कर चुके हो। तो यहाँ पर क्या आ गया, डिविडेंड और redeemable value minus net proceed divide by N, ठीक है, और redeemable value plus net proceed divide by two, ये आपका फॉर्मूला है। फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो, आंसर बता दो, सिंपल सी बात है, ठीक है। ये क्वेश्चन देखो जरा, क्या कहता है, company issue ten percent preference shares of the face value of rupees hundred, ठीक है। फ्लोटिंग चार्जेस आपके कितने हैं, पाँच परसेंट है, ठीक है। Expected on the sale price, जो भी आप इसका वो रहेगा वो आपके सेम रहेंगे। हंड्रेड का था, हंड्रेड में से पाँच आपने क्या कर दिए, वहां पे पे कर दिए, अब आपका कितना बचा, नाइन्टी फाइव। तो इतना अभी आपको कितना मिलेगा, नाइन्टी फाइव रुपीज मिलेगा। फ्लोटिंग चार्जेस आपको समझ आया कि फ्लोटिंग का मतलब है वो खर्चा जो मतलब आप इशू करने में जो खर्चा लगेगा और खर्चा आपका लगेगा, ये नेग्लिजिबल नहीं है वो खर्चा आपको। ऑब्वियसली बात है कि आप इशू करोगे तो आपका खर्चा आएगा, प्रोस्पेक्टस का खर्चा और ये जो सारे खर्चे होते हैं वो सारे आपके इशू करने में जो भी खर्चा आएगा वो सारा आपका इसमें कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। Okay, what will be the cost of preference share, cost of KP if preference share are issued at par और टेन परसेंट प्रीमियम और पाँच percent discount. Ignore the dividend tax. आप ये मान के चलो कि भाई डिविडेंड टैक्स आपका ये चीज इसमें इग्नोर आपके कर दी है। ऑब्वियसली बात है कि आप डिविडेंड कितना है आपका टेन परसेंट है, तो पहले तो आप डिविडेंड निकाल लो। डिविडेंड निकालोगे, डिविडेंड कितना हो गया आपका दस रुपए, सौ का दस रुपए, दस रुपए अपॉन में आपका क्या निकालोगे, नेट प्रोसीड। ठीक है, नेट प्रोसीड इस केस में आपके पार वाले में कितनी है, hundred, hundred minus five ninety five हो गई, तो यहां पर आपका क्या आएगा, नाइन्टी फाइव आ जाएगा। प्रीमियम वाले में क्या होगा आपका, हंड्रेड प्लस टेन परसेंट प्रीमियम यानी हंड्रेड एंड टेन, और आपका जो फाइव परसेंट जो वो आप उसमें से माइनस कर दोगे। ठीक है, और डिस्काउंट वाले में क्या रहेगा आपका, डिस्काउंट वाले में आपका जो पाँच परसेंट डिस्काउंट है यानी हंड्रेड माइनस फाइव कितना हो गया, नाइन्टी फाइव, और उसमें से फिर आपका पाँच परसेंट जो वो आप और माइनस कर दोगे। ठीक है, तो वो आपका नेट प्रोसीड उसमें आ जाएगा। हाँ ठीक है, तो चलो इसमें देख लेते हैं। ये आपका हंड्रेड हो गया, हंड्रेड में से नाइन्टी फाइव आपका ये हो गया। ठीक है, तो इसको आपने यहाँ पर ये कैलकुलेट कर दिया। वेयर ये आपका टेन परसेंट है तो दस रुपये ये हो गया, पाँच पाँच उसमें वो माइनस कर दिया तो नाइन्टी फाइव आपका ये हो गया। ठीक है, टेन परसेंट प्रीमियम है तो एक सौ दस रुपये तो आपका यही हो गया। एक सौ दस में से आप जो वो पाँच परसेंट और माइनस कर दोगे, एक सौ दस का पाँच परसेंट जो भी रहेगा वो आप यहाँ पे माइनस कर दोगे। ठीक है, ये हो गया, पाँच परसेंट आपने एक सौ दस का माइनस कर दिया तो टोटल वैल्यू आ गई आपके one zero four point five zero. Discount था तो डिस्काउंट वाले में आप और वो कर दोगे। ठीक है, आपका टेन परसेंट जो था वो आपको डिस्काउंट हो गया। ठीक है, और उसमें से या तो आप पहले इसको माइनस कर लो या आप पाँच परसेंट उसमें से माइनस कर लो तो आपका उसमें से हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें से मतलब जो है आप पाँच रुपये माइनस करके, मतलब आपने नाइन्टी फाइव तो आपको वैसे ही मिले थे भाई, सौ के नाइन्टी फाइव तो आपको वैसे ही मिले, पाँच रुपये तो आपको वहाँ पे डिस्काउंट मिल गया आपको। ठीक है, तो उसमें से फिर आप अपना जो है पाँच परसेंट और अपना माइनस कर दो, फ्लोटिंग चार्जेस के माइनस कर दो। ठीक है, तो वो आपका यहाँ पर आपका आ जाएगा। ठीक है, तो उसमें से माइनस करने के बाद आपका जो भी जो नेट प्रोसीड है ऊपर वाला आपका वही रहेगा, नेट प्रोसीड में आपका चेंजेस आएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाती है। ये क्वेश्चन है आपका, Ruby limited issue twelve percent preference share of rupees hundred at par, redeem after ten year at ten percent premium. ठीक है, तो आपका क्या कहता है कि ईच एट पार, मतलब अभी जो आप इशू करोगे वो पार पे करोगे, लेकिन रिडीम करोगे दस साल बाद कितने पे, प्रीमियम पे। तो यानी रिडीमेबल वैल्यू जो रहेगी वो आपके कितनी रहेगी, एक सौ दस। नेट प्रोसीड कितना रहेगा आपका, हंड्रेड।
ठीक है, डिविडेंड कितना रहेगा आपका? बारह रुपये, ठीक है, और आपका एन कितना है? टेन। फॉर्मूले में वैल्यू पुट करोगे आंसर बताओगे, ठीक है, ये फॉर्मूले में आप वैल्यू पुट करोगे, ये आपने बारह और एक, एक सौ दस, उसमें से आप हंड्रेड माइनस कर दिया आपने, अपॉन में टेन, ठीक है, वन बाई टू, और ये इसको दोनों को ऐड करोगे, टू से डिवाइड कर दोगे, इसको सॉल्व करा तो ये बारह रुपये, इसको ये करा तो आपका दस रुपये, टेन डिवाइड बाई टेन, ये आपका आ गया वन, और ये वन ज़ीरो फाइव, ये हो गया थर्टीन, वन ज़ीरो फाइव, दोनों को डिवाइड करोगे तो इतना आ जाएगा। इसको जब परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो आपका आंसर इतना आ जाएगा। समझ गए? ओके, ये एक और क्वेश्चन है। A company issue ten, 12% redeemable preference shares of 100 each at 5% premium, redeemable after 15 years at a 10% premium। मतलब अभी जो आप इशू कर रहे हो वो कितने पे कर रहे हो? एक सौ, एक सौ दस, आ, आपका पाँच परसेंट है ना, मतलब पाँच परसेंट प्रीमियम है तो एक सौ पाँच पे आप मतलब जो है इशू करोगे। ये क्या हो गया आपका नेट प्रोसीड। लेकिन बोला क्या इसने, जब आप रिडीम करोगे यानी रिडीमेबल वैल्यू आपकी कितनी रहेगी? एक सौ दस, ठीक है। फ्लोटिंग चार्जेस पर शेयर कितना है आपका? टू रुपीज़, ठीक है। तो जब भी आप फ्लोटिंग चार्जेस जो आप इसमें से दे दोगे तो आपको नेट प्रोसीड कितना मिलेगा? एक सौ तीन रुपये, ठीक है। और आपको ये निकालना है, और आपको जो इंटरेस्ट मतलब जो डिविडेंड रहेगा वो आपका कितना रहेगा? बारह रुपये, ठीक है। और हाँ, ये इसका देख रहे हैं, ये हमेशा फेस वैल्यू का ही रहेगा। डिविडेंड जो हम पे करते हैं वो फेस वैल्यू का ही पे करते हैं, ठीक है। और एन क्या हो जाएगा यहाँ पे? फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसमें कुछ नहीं करना है, फॉर्मूले वैल्यू पुट करनी है, सब चीज़ें आपको पता ही है। फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो और आंसर बताओ, ठीक है। ये इसका सॉल्यूशन है आपका, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। Next is your cost of equity shares, ठीक है। तो इक्विटी शेयर्स का मतलब क्या होता है, इक्विटी के बदले में भी हमें पे करना पड़ता है, क्योंकि इक्विटी जो पैसा है वो सबसे बाद में रह जाएगा। तो इक्विटी के बदले में जो हम पे कर रहे हैं वो हमारा क्या है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी शेयर्स, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी को हम यहाँ पर दिखाएंगे के पी नहीं, कि यहाँ पे के ई आएगा, ठीक है। कॉस्ट ऑफ इक्विटी से हम यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे। तो इक्विटी के लिए देखो हमारे पास क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ। इक्विटी के लिए हमारे पास ऐसा कोई डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं होता है। यहाँ पर चलती है हमारी अप्रोचेस, हमारी तीन अप्रोचेस चलती हैं।
Dividend price approach, dividend price approach, ठीक है, अर्निंग प्राइस अप्रोच, और एक आती है आपकी डिविडेंड प्लस ग्रोथ अप्रोच। पहले आप समझ लो इसको। ये तीन अप्रोचेज हमारी चलती हैं। पहली अप्रोच डिविडेंड प्राइस अप्रोच, दूसरी अप्रोच अर्निंग प्राइस अप्रोच, तीसरी अप्रोच डिविडेंड प्लस ग्रोथ। जिनका डिविडेंड अच्छा होता है वो ये वाली अप्रोच फॉलो करती हैं, क्योंकि सबको क्या चाहिए, मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस जो वो सबको हाई करना है। तो जिनका डिविडेंड अच्छा है वो ये वाली अप्रोच फॉलो करती हैं। जिनकी अर्निंग अच्छी है बट डिविडेंड नहीं दे रही है वो ये वाली अप्रोच यूज करती हैं। जो स्टेबल डिविडेंड दे रही हैं प्लस हर साल आपका डिविडेंड बढ़ा के दे रही हैं वो ये वाली अप्रोच यूज करती हैं। समझ गए? जिनका डिविडेंड रेट अच्छा है, जो डिविडेंड अच्छा पे कर रही है, ऑब्वियसली बात है डिविडेंड रेट अच्छा पे कर रही है, तो इनसे जब इसकी वैल्यू निकलेगी तो उसका रेट हाई आएगा। जिनकी अर्निंग अच्छी है, मतलब अर्निंग से आप निकालो तो यहाँ पर इसकी जो ईपीएस है, मतलब आपके जो मार्केट प्राइस पर शेयर है वो आपका ज़्यादा आएगा यहाँ से। और अगर आप डिविडेंड प्लस ग्रोथ से निकालोगे तो उसमें आपकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा आएगी। ठीक है, तो उसके हिसाब से यहाँ पर कैलकुलेट करती है। तो सिंपल सी बात है कि जो डिविडेंड से निकाल रही है तो डिविडेंड अपॉन में नेट प्रोसीड, अगर आपके न्यू शेयर हैं तो, अगर आपके न्यू शेयर हैं, आप ऐसे ध्यान रखना, एन स्टैंड फॉर न्यू और N stand for net. Net proceed आपको तब मिलेगा जब आप न्यू शेयर इशू करोगे। मतलब कंपनी ये कह रही है कि भैया हम नए शेयर इशू करना चाहते हैं, मुझे कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करके बता दो। सिंपल सी बात है, आप उनका डिविडेंड निकालो, उनका नेट प्रोसीड निकालो और आप उसको दोनों को डिवाइड कर दो। कंपनी कहते हैं कि भैया नेट प्रोसीड तो हम पहले ले चुके हैं, शेयर एग्जिस्टिंग है। जब शेयर एग्जिस्टिंग है तो आपको मार्केट प्राइस पता होगा, तो आप उस केस में क्या यूज करोगे, डिविडेंड अपॉन में मार्केट प्राइस। यहां पे आपको मार्केट प्राइस दिया होगा। ठीक है, समझ आ गया। डिविडेंड अपॉन नेट प्रोसीड आप कब यूज करोगे, जब आपके शेयर न्यू हैं। और मार्केट प्राइस आप कब यूज करोगे, जब शेयर आपके एग्जिस्टिंग है। कंपनी कहती है भाई हमारे ये ये शेयर चल रहे हैं, आप इनकी कॉस्ट जो वो हमें कैलकुलेट करके बता दो। जब आप उनकी कॉस्ट कैलकुलेट करके बताओगे तो डिविडेंड अपॉन में मार्केट प्राइस। ठीक है, क्योंकि मार्केट प्राइस हमेशा नए शेयर का नहीं पता होता, आपको एग्जिस्टिंग शेयर का पता होता। जो ऑलरेडी इशू हो चुके हैं उन्हीं का तो मार्केट प्राइस आपको पता होगा, नए शेयर का तो आपको पता ही नहीं है कि क्या मार्केट प्राइस है आपका।
ठीक है, अगर आप अर्निंग मेथड यूज कर रहे हो, अगर आप अर्निंग मेथड यूज कर रहे हो तो आपको क्या करना है, जहां पे आपने डिविडेंड लिया है वहां पे आप अर्निंग पर शेयर ले लो, अर्निंग पर शेयर अपॉन में नेट प्रोसीड और आपका ईपीएस अपॉन में एमपीएस। अगर आपके न्यू शेयर हैं तो नेट प्रोसीड से डिवाइड कर दोगे, अगर आपके एग्जिस्टिंग शेयर हैं तो आप मार्केट प्राइस से डिवाइड कर दोगे। और ईपीएस कैसे निकलेगा? Earning available to equity share holder divided by number of equity shares. क्योंकि सबको पैसा काटने कूटने के बाद जो पैसा बचता है वो किसका बचता है? इक्विटी शेयर होल्डर का बचता है। ठीक है, सबको पैसा देने के बाद जो आपका पैसा बचा है वो आपका क्या है? इक्विटी ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर। तो अर्निंग पर शेयर को जब आप मार्केट प्राइस से डिवाइड कर दोगे तो आपकी कॉस्ट ऑफ इक्विटी पता चल जाएगी। और यहां पर अगर आपके नए शेयर हैं तो आप नेट प्रोसीड से वो करोगे, और नेट प्रोसीड आपके सेम वैसे ही है जैसे हम पहले निकालते आए हैं। ठीक है, तो यहां पर भी सेम आपका वही है कि डिविडेंड अपॉन में प्राइस या नेट प्रोसीड। ठीक है, अर्निंग प्राइस मतलब अर्निंग अपॉन में प्राइस यानी नेट प्रोसीड, यानी हमारी जो अर्निंग अभी आपकी हो रही है उससे आप यहाँ पर कैलकुलेट करोगे। अगर आपका कोई नया कोई वो है, अगर एक कंपनी ये कहती है कि भाई हमारा नए शेयर हैं तो नेट प्रोसीड यूज करोगे। अगर आपका नए शेयर नहीं है, एग्जिस्टिंग है आपके, तो वहां पे आपके जो मार्केट प्राइस दिया होगा तो आप मार्केट प्राइस से डिवाइड कर दोगे। अगर एक कंपनी कहती है कि भैया हम तो अर्निंग प्लस ग्रोथ मॉडल को यूज करेंगे, तो ठीक है भाई, जो आपकी अर्निंग हो रही है अपॉन में नेट प्रोसीड तो आप पहले ही करते थे या मार्केट प्राइस आप पहले ही करते थे, उसमें आपने जो ग्रोथ करी है उसको आप और ऐड कर दो। अगर आप डिविडेंड में ग्रोथ यूज करोगे तो डिविडेंड जो आप पे करते थे वो प्लस आपकी ग्रोथ, जितना आपका ग्रोथ हो रही है आप उसमें ऐड करते चले जाओगे। ठीक है, तो ये मॉडल आपका यहां पर यूज होगा। जैसे ये एक क्वेश्चन है, share capital of a company represent by the ten thousand equity share of rupees ten each. मतलब जो कंपनी का जो शेयर है वो कंपनी क्या कहती है भाई टेन ईच का हमारा शेयर है, फुली पेड अप है, करंट मार्केट प्राइस आपका कितना है चालीस रुपए, मतलब दस रुपए का शेयर आपका चालीस रुपए। Earning available to equity share holder are sixty thousand, ठीक है। और at the end of the period calculate the cost of equity share by using earning price ratio. देखो ये टोटल अमाउंट है आपका जो earning available to equity share holder है।
Number of equity shares कितने हैं आपके? टेन थाउज़ेंड। तो आप एक काम करो, पहले तो आप ईपीएस निकाल लो, ten thousand sixty thousand divide by ten thousand, तो पर शेयर आपका कितना रहेगा? सिक्स रुपीज। तो ईपीएस आपका कितना हो गया? सिक्स। और बाकी आपका क्या है, जो भी आपका नेट प्रोसीड रहेगा, ये वैल्यू आपको पता है, डिवाइडेड बाय फोर्टी, तो उससे आप निकाल सकते हो, सिंपल। ठीक है, ये आपने निकाल लिया। फोर्टी रुपीज आपका करंट मार्केट प्राइस था, तो सिक्स अपॉन में फोर्टी कितना हो गया? जीरो पॉइंट वन फाइव, ये आपका कितना हो गया? पंद्रह परसेंट। मतलब इसकी कॉस्ट कितनी बढ़ेगी? पंद्रह परसेंट। जब हमने डेट निकाला था उसकी कॉस्ट कितनी थी? सात परसेंट, और इसकी कॉस्ट पंद्रह परसेंट। डिबेंचर वालों को दे रहे हो सात परसेंट, इनको दे रहे हो पंद्रह परसेंट, लेंगे भैया ये। ठीक है, तो ऐसे ही मतलब इनका एक और क्वेश्चन है, company plan to issue this this much equity share of rupees ten each, raise additional capital, cost of flotation आपका पाँच परसेंट है, करंट मार्केट प्राइस आपका फोर्टी रुपीज है, if the earning per share is seven point two five, find out the cost of new capital. Obviously बात हो जाएगा क्वेश्चन, बहुत सिंपल तो क्वेश्चन है। ठीक है, आप इसको घर से ट्राई कर लेना एक बार। ठीक है, ये इसका वो दे रखा सॉल्यूशन। ठीक है, उसमें ये current market price of the share is hundred, the firm need one lakh rupees for the expansion, company नए शेयर इशू कर रही है, तो अभी आपको कितना पैसा मिलेगा? Ninety five. The expected dividend rate और एंड ऑफ द ईयर four point seven five per share, और ग्रोथ रेट कितना है आपका? सिक्स परसेंट। कंपनी कहती है कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालो न्यू इक्विटी के लिए। ठीक है, तो इसमें कंपनी ने ग्रोथ मॉडल आपका यूज कर दिया। देखो कंपनी ने क्या बोला, डिविडेंड प्लस प्राइस प्लस आपका ग्रोथ। ठीक है, तो आपका डिविडेंड प्राइस कितना था? हंड्रेड, सिक्स परसेंट आपकी ग्रोथ थी, तो ये आपका इसको वो कर दोगे, ये हो गया सिक्स परसेंट आपकी ग्रोथ है, इतनी आपकी कॉस्ट आ जाएगी। तो इसमें आपने मतलब टेन पॉइंट सेवन फाइव करा, या कॉस्ट ऑफ न्यू इक्विटी आपकी जो है वो, अगर आप न्यू इक्विटी का निकालना चाहते हो, आपको न्यू शेयर अगर आप इशू करोगे तो आपका कितना रहेगा? नाइन्टी फाइव रुपीज़। ठीक है, तो इसमें आपका सिक्स परसेंट आप वो कर दोगे, टोटल आप डिवाइड कर दोगे, सिक्स परसेंट आप ऐड कर दोगे। ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो ये बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन है आपके, ये भी एक क्वेश्चन है आपका। ठीक है, तो ये आपके उसमें आ जाएंगे, ये आप एक बार घर से ट्राई कर लेना इसको। ठीक है, ये कुछ क्वेश्चन है आपके। ठीक है, सो बाकी जो है, so thank you guys for watching this video. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोगों ने कॉस्ट ऑफ कैपिटल और कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स के जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी और कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स, ये दो पार्ट हम लोगों ने कवर करे। इसमें रिडीमेबल और इरिडीमेबल दोनों पार्ट हमारे थे। ठीक है, आगे जो हमारी वीडियो रहेगी उसमें हम जो है वो कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग दो पोर्शन हम डिस्कस करेंगे, और डब्ल्यू ए सी सी यानी weightage average cost of capital और आपका सी ए पी एम मॉडल, ये तीनों ही पोर्शन आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपकी जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है वो वाला टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। So thank you guys for watching this video, और जुड़े रहिए हमारे साथ आगे आने वाली वीडियोस के साथ में, ताकि इससे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट हैं वो आपके क्लियर हो सकें। और जो लोगों ने हमारी वीडियोस को लाइक नहीं किया है वो हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में सब्सक्राइब करें, right. So thank you guys.